हेलो दोस्तों, आज आपको नॉन KYC account के बारे में बहुत ही बढ़िया एक इन्फॉर्मेशन देंगे। मेरे बहुत सारे दोस्त को जानना था आप नॉन KYC account पे कैसे ट्रांजैक्शन करते हैं और 10 पे जो 100 गोल्ड ऑफर था इसको लूटा था, और जो बहुत सारे ऑफर है जैसे 3 पे 30 मर्चेंट पेमेंट वाला ऑफर है और फ्री गोल्ड ऑफर है, इस तरह के ऑफर को लूटते हैं, उसके बारे में मुझे जानना था और आपको जाके बताएंगे। उससे पहले एक बात बताना चाहेंगे, इस तरह की इंफॉर्मेशन के लिए मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और पास में जो बेल आइकन है उसको दबा के अपने दोस्त के साथ इस वीडियो को एक शेयर करके वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। चलिए शुरू कर लेते। मेरे पहले से ही एक paytm ऐप ओपन था जो नॉन KYC account है, इसका प्रूफ भी आपको दिखाएंगे। paytm ऐप को ओपन होने दीजिए और आपको जाके दिखाते। ठीक है, paytm ऐप ओपन हो गया है। अभी आप पासबुक सेक्शन पे जाके चेक करेंगे तो आपके पास Aadhaar card, voter card, driving licence इस तरह का पूछा जाएगा। मगर जब इस तरह के सबमिट करेंगे, सही ऑप्शन देके सबमिट करेंगे तब भी सबमिट नहीं होगा और समथिंग रॉन्ग दिखाएगा। ठीक है, तो अभी इसको ट्राई भी नहीं करते, तो चले आते हैं वॉलेट पे और देखेंगे वॉलेट पे कुछ भी बैलेंस नहीं है अभी। ठीक है, और वॉलेट बैलेंस ट्रांसफर करने जाएंगे दूसरे KYC account से तो भी ट्रांसफर नहीं होगा, फेल्ड हो जाएगा। ठीक है, तो अभी इसका हाल क्या है, मेरे तो वॉलेट पे कुछ भी बैलेंस नहीं है, कैसे आप ट्रांसफर करेंगे, कैसे पेमेंट करेंगे, तो देख लेते हैं। ठीक है, तो आपको इसके लिए गूगल से आप सर्च करेंगे, पुराना वाला जो paytm ऐप है सर्च कर लीजिएगा। हाँ, तो आपको मिल जाए अक्टूबर महीने और सितंबर महीने का जो ऐप था उस महीने का ऐप आप डाउनलोड करके इंस्टॉल कर लीजिएगा। ठीक है, आपको ये ऐप चाहिए तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में जाके भी बता सकते हैं, बहुत सारे कमेंट आ जाएगा और बहुत सारे इस वीडियो में लाइक आ जाएगा तो मैं गूगल ड्राइव पे एक लिंक डाल दूंगा, उससे भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, अभी आ जाते पूरे ही आपको बता देते, पहले आपको दिखा देते एक ऑफर के बारे में और उससे बारे में ही जो आपको 40 रुपए का गोल्ड बिल्कुल ही मुफ्त में मिल रहा है उसके बारे में भी बता देते और ट्रांजैक्शन भी करके दिखाते। आ जाइए, इधर मैं दो नॉन KYC account को ओपन कर चुका हूं। एक में आपको गोल्ड ऑफर दिखाएंगे जो आज के दिन में, और एक गोल्ड ऑफर उठा चुका हूं जिनमें मुझे 40 रुपए का गोल्ड मिल गया है बिल्कुल ही मुफ्त में। नॉन KYC account पे ही हो रही है, एक दूसरा अकाउंट है। चलिए बाद में जाके आपको चेक भी करा देंगे नॉन KYC account है या नहीं। तो पहले आपको क्या करना है, आपका पास एक नया अकाउंट होगा नॉन KYC account, अभी तो KYC नहीं हो रही है, तो आपको जाके इधर 40 बिठाना है और have a promo code के ऑप्शन पे जाके आपको न्यू 40 लिखना है। ठीक है, न्यू 40 लिख के आप अप्लाई कर देंगे तो देखेंगे अप्लाई हो जाएगा। और मेरे आज ही के दिन एक इस्तेमाल कर चुके हैं इसलिए दिखा रही है, आप मैक्सिमम टाइम्स आज ही के दिन इसको इस्तेमाल कर चुके हैं तो आप न्यू 30 कोड को इस्तेमाल कीजिए। तो चलिए, मेरा 10 रुपये लॉस होगा मगर ये भी कोड एक्टिवेट है मेरे अकाउंट पे क्योंकि मेरा पहला ही ट्रांजैक्शन है। ठीक है, एक ही फोन से मैं दो बार कर चुका हूं इसलिए मुझे 10 रुपए का लॉस होगा। तो इधर जाके मुझे न्यू 30 लिखना है, न्यू 30 लिख के अप्लाई करेंगे तो देखेंगे ये प्रोमो कोड अप्लाई हो गया है। अभी नीचे देखिए new 30 applied, ₹30 discount applied on your order. तो आपको कुछ भी पेमेंट नहीं करना पड़ेगा अभी, ठीक है। ये मेरा नॉन KYC account है, तो जाके प्रोसेस टू बाय करते हैं और अभी जाके प्रोसेस कर देते हैं, ठीक है। प्रोसेस करेंगे तो देखेंगे मुझे 30 रुपए का गोल्ड मिल जाएगा गोल्ड अकाउंट पे, वॉलेट पे नहीं, ठीक है। वॉलेट पे तो गोल्ड नहीं मिलता, ठीक है, और कैशबैक भी नहीं मिलता। अभी वेटिंग दिखा रहे हैं, waiting to confirm your order sell gold, ठीक है। अभी देखेंगे आपके सामने ही हो जाएगा, थोड़ा सा वेट कर लेते। वेट करने के बाद देखेंगे गोल्ड सक्सेसफुल हो गया है, न्यू 30 प्रोमो कोड अप्लाइड और गोल्ड डिस्काउंट अप्लाइड। अभी जाके आपको चेक करा देते इसी अकाउंट से। पासबुक सेक्शन पे आएंगे तो ये नॉन KYC account आपको मालूम पड़ जाएगा। देखिए ये नॉन KYC account है, पैन कार्ड पासपोर्ट इस तरह के मांग रहे हैं, ठीक है, मुझसे। तो इसको कट कर देते और फिर से जाके गोल्ड अकाउंट पे जाके मुझे गोल्ड मिला है या नहीं चेक कर लेते। अभी आ जाइए, ये देखिए लॉकर पे आ जाएंगे तो मुझे गोल्ड मिल चुका है, ठीक है। अभी देख सकते हैं मुझे 30 रुपए का गोल्ड मिल चुका है, जो 29.9 पैसा जिसका वैल्यू है। तो इस अकाउंट का अभी लॉक करते हैं और बंद करते हैं। दूसरे अकाउंट पे जाके जो मेरा मर्चेंट ऑफर है, मर्चेंट अकाउंट को आपको इस्तेमाल करके दिखाएंगे। आ जाइए, ठीक है, दूसरे अकाउंट पे, क्योंकि इस अकाउंट पे अभी जो मर्चेंट वाला ऑफर है आज ही के दिन मैं इस्तेमाल कर चुका हूं, इसलिए इस्तेमाल करने के जाएंगे तो अकाउंट नहीं होगा, ठीक है। अभी ये मेरा दूसरा अकाउंट है, इनमें भी जाके आपको एक बार पासबुक चेक करा देते हैं, क्योंकि आपको विश्वास नहीं होगा ये नॉन KYC account है, ठीक है। तो अभी जाके देखते, ठीक है। दाएं तरफ ऊपर जो कैशबैक ऑप्शन है, कैशबैक ऑप्शन पे आ जाएंगे तो आपको न्यू ऑफर दिख जाएगा, सभी प्रकार न्यू ऑफर दिख जाएगा। इधर मुझे 3 पे 30 मर्चेंट ऑफर भी है, वो अभी एक्टिव नहीं है, ठीक है। आपको इधर बहुत सारे ऑफर जानने को भी मौका मिल जाएगा, ठीक है। अभी आ जाइए, 3 पे 30 ऑफर तो था इधर, अभी नहीं दिखा रही है शायद। आ जाइए, तो 10 पे 100 जो गोल्ड ऑफर था मर्चेंट पेमेंट वाला, उस ऑफर को अभी इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। और आपको यूपीआई पेमेंट करके दिखाते, क्योंकि बहुत सारे लोग पूछ रहे हैं अभी पेमेंट तो नहीं होता इधर से। अभी देख सकते हैं 27 दिन मेरा बाकी है, पहले ही इसको इस्तेमाल कर चुके हैं और ये ऑफर अभी paytm की तरफ से हटा लिया गया है, कोई भी अकाउंट पे अभी ये ऑफर नहीं शो होगा, ठीक है। तो मेरा ये पहले वाला ऑफर है तो ही मुझे शो हो रहा है, ठीक है। तो अभी जाके दूसरा पेमेंट करते हैं। आज ही के दिन पहला जो पेमेंट था 4 दिसंबर को पेमेंट था, ऊपर लिखा है। तो अभी जाके दूसरे पेमेंट कर लेते और आपको जाके पूरे प्रोसेस दिखाते यूपीआई से हम लोग नॉन KYC account से कैसे पेमेंट कर सकते हैं, ठीक है। आ जाइए पे नाउ करते हैं। पे नाउ करने के बाद आपको इधर कैमरा को परमिशन देने के बाद आपको स्कैन करना होगा QR code को, ठीक है। अभी QR code को स्कैन कर लेते।
अभी QR code को स्कैन करने के बाद आपको 20 रुपए लिख देना है और इधर से ही ट्रिक शुरू होता है। ट्रिक नहीं है, ये पुराना ऐप है इसलिए इस तरह के शो हो रही है। आपके पास नया अकाउंट होगा तो बैंक लिंक रहेगा तो ही आप बैंक से पेमेंट कर सकते हैं, नहीं तो नहीं। और नॉन KYC account में बैंक लिंक होने का कोई मतलब ही नहीं है। paytm बैंक, ठीक है, यूपीआई आप लिंक कर सकते हैं। तो अभी इधर आपको एक नीचे तरफ एरो दिख रहा है, इस एरो को दबाएंगे तो नीचे देखिए भीम यूपीआई के एक ऑप्शन है। इस भीम यूपीआई ऑप्शन को दबाते और इसी फोन से पेमेंट करेंगे, ठीक है, दूसरे paytm को ओपन करके। तो जाके मैं इधर यूपीआई एड्रेस डाल देता हूँ और पेमेंट करता हूँ। यूपीआई एड्रेस डालने के बाद पे सिक्योरली कर लेते हैं और पे सिक्योरली करने के बाद देखेंगे अभी प्लीज वेट का ऑप्शन अभी आपके सामने है और पेइंग, ठीक है। तो अभी जाके इस ऐप को थोड़ा सा हाइड करते हैं और जो मेरा मेन ऐप है उस ऐप पे जाके पेमेंट कर देते हैं, ठीक है। आ जाइए और मेन ऐप को ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद आपको इधर ही इसका रिक्वेस्ट मिलेगा और रिक्वेस्ट को सिर्फ जाके पेमेंट कर देना है। आपको जाके उधर भी दिखाएंगे मेरा पेमेंट सक्सेसफुल हो गया है, ठीक है। आ जाइए मेन ऐप पे आने के बाद इधर ऊपर आपको यूपीआई ऑप्शन दिख जाएगा, ठीक है। यूपीआई ऑप्शन के बाद आपको नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद आपको यूपीआई रिक्वेस्ट मिलेगा, देख सकते हैं अभी यूपीआई रिक्वेस्ट मुझे आ चुका है और मैं इधर से जाके पेमेंट कर देता हूँ, ठीक है। वीडियो बहुत ही लंबा हो रहा है ये, तो आप ठीक से देखेंगे तो आप भी पेमेंट कर सकते हैं, ठीक है। अभी प्रोसेसिंग हो रहा है और जाके मुझे पिन नंबर डाल देना है। पिन नंबर डालेंगे तो पेमेंट भी सक्सेसफुल हो जाएगा, ठीक है। पिन डाल चुका हूँ और इसको पेमेंट भी कर देते। अभी देखेंगे पेमेंट सक्सेसफुल हो जाएगा। प्रोसेसिंग मनी ट्रांसफर और प्रोसेसिंग मनी ट्रांसफर सक्सेसफुल भी हो गया है। तो इसको क्लोज करते हैं अभी और जाके आपको जो ऐप था पहले वाला उस ऐप को ओपन करते हैं। आपके सामने ही दिखाया जा रहे हैं तीन ऐप, पहले ही आपको बताया था। अभी देख सकते हैं इधर पेमेंट सक्सेसफुल हो चुका है। और फिर से जाते हैं कैशबैक ऑप्शन पे और कैशबैक ऑप्शन पे जाके आपको दिखाते आ जाइए। अभी ऊपर कैशबैक ऑप्शन पे जाएंगे तो आपको दिखेगा दो पेमेंट हो गया है सक्सेसफुल। इस तरह से आपके पास नॉन KYC account होगा तो आप पेमेंट कर सकते हैं। हाँ, पूरे ही 10 पेमेंट आप जो आपको 45 डेज का टाइम मिलता है 45 डेज में कर लीजिएगा तो आपको 100 रुपीज का गोल्ड मिल जाएगा। तो इस तरह से आपको दो ऑफर बताया, जो दो ऑफर ही नॉन KYC account पे आप इस्तेमाल कर सकते हैं। एक ऑफर पहले बार के लिए और दूसरे ऑफर आपको पहले था और आप इस्तेमाल इसको नहीं कर पा रहे थे तो इस तरह से इस्तेमाल कीजिएगा तो आपको मिल जाएगा, ठीक है दोस्तों। वीडियो बहुत ही बड़ा हो गया इसलिए मुझे माफ कर देना। Thank you for watching this video. Take care, have a good day, bye bye.